आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So guys a question here is, यहाँ पे मुझे तीन एलिमेंट्स दी हैं थर्ड पीरियड के, ठीक है, जो कि है X Y Z. अब बोला है कि इनके जो ऑक्साइड है वो X का acidic है, Y का amphoteric है और Z का क्या है, basic है, ठीक है। तो यहाँ पे देखें जो हमारा X Y Z है उसकी मुझे ऑक्साइड का नेचर दे रखा है और मुझे यहाँ पे डिटेक्ट करना है कि यहाँ पे atomic number क्या होगा तीन एलिमेंट्स का, क्या ऑर्डर होगा, ठीक है। तो थर्ड पीरियड के हम एलिमेंट्स लेते हैं। यहाँ पे थर्ड पीरियड के जो एलिमेंट्स है वो कौन-कौन से हमारे, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine और फिर तो आ जाते हैं नोबल गैस। तो यहाँ पे देखिए इसका atomic number 11 है। ये जो ऑक्साइड बनाएगी ये क्या बनाएगी, Na2O, इसकी प्लस वन स्टेट है यहाँ पे, ठीक है, इसकी प्लस टू स्टेट है, तो ये क्या बना देगी, MgO, जो ऑक्साइड होता है वो O2 negative form में प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये इसकी प्लस थ्री स्टेट है तो ये क्या बनाएगी, Al2O3। इसकी प्लस फोर स्टेट है तो ये क्या बना देगी हमारी, इसकी प्लस फोर और इसकी माइनस टू, तो ये हमारे कॉमन इफेक्ट, ये कॉमन आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा SiO2, तो ये बना देगी SiO2, ठीक है। देन देखिए यहाँ पे जो फॉस्फोरस है उसकी क्या होगी हमारी प्लस थ्री होगी, तो ये बना देगा P2O3, ठीक है। और यहाँ पे देखिए जो हमारा सल्फर है वो क्या बनाएगा हमारा SO2, जिसमें सल्फर हमारा प्लस फोर स्टेट में होगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए जो हमारा क्लोरीन है वो क्या बना रहा है Cl2O7, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जैसे जैसे यहाँ पे Cl2O7 में इसकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है क्या हो जाएगी, प्लस सेवन हो जाएगी। तो ऑक्सीडेशन स्टेट जो है हमारी क्या हो रही है यहाँ पे, इंक्रीज हो रही है, ठीक है। इंक्रीमेंट कैसे शो कर रही है यहाँ पे देखो, जैसे जैसे ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज होता है, more the oxidation state more will be acidic character. ये हमारी कंसेप्ट यहाँ पे यूज होएगी जिसमें acidic करेक्टर ज्यादा होएगा, और acidic करेक्टर ज्यादा है तो मैं क्या बोल सकती हूँ कि उसकी जो टेंडेंसी है, टेंडेंसी टू गेन इलेक्ट्रॉन क्या हो रही होगी, ज्यादा हो रही होगी। तो जैसे मैं अलोंग द पीरियड जाती जा रही हूँ लेफ्ट टू राइट, तो क्या होता है कि हमारा जो है यहाँ पे acidic करेक्टर और टेंडेंसी टू बोल सकते हैं गेन इलेक्ट्रॉन क्या होती जाती है, इंक्रीज होती जाती है। जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं तो हमारा जो एलिमेंट है वो क्या करता है कि लूज करने की टेंडेंसी कम कर देता है और गेन करने की ज़्यादा कर देता है, क्योंकि with increase in their oxidation state यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे इनका acidic करेक्टर बढ़ रहा है। तो हमने देखा सबसे ज़्यादा acidic करेक्टर हमारा ये शो करेंगे, ये पी टू ओ थ्री को भी शो कंक्लूड करके, ठीक है। और यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि एस आई ओ टू को भी इंक्लूड कर लो, ठीक है, एस आई ओ टू को भी इंक्लूड कर लो। और यहाँ पे जो हमारा ए एल टू ओ थ्री है वो क्या करता है, ना ज़्यादा acidic करेक्टर शो करता है ना ज़्यादा basic करेक्टर शो करता है, और बोल सकते हैं कि दोनों ही करेक्टर शो करता है। तो जो दोनों ही करेक्टर शो करता है उसको हम amphoteric ऑक्साइड बोलते हैं। और यहाँ पे क्या होगा कि टेंडेंसी टू हमारी लूज इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होगी, तो ये कैसी फॉर्म करेगा, मेटल के साथ, मतलब मेटल जो है ऑक्साइड बनाता है वो कैसी होती है, basic ऑक्साइड होती है। और यहाँ पे जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं तो ये कैसा बनता जा रहा है, हमारा नॉन मेटल बनता जा रहा है, क्योंकि टेंडेंसी गेन करने की इलेक्ट्रॉन की क्या हो रही है, इंक्रीज होती जा रही है, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है कि यहाँ पे ये acidic ऑक्साइड्स बनाते हैं। क्लियर है। तो अब देखो मुझे X, Y और Z दे रखा था, जिसमें Z है वो basic है, ठीक है, Y है वो amphoteric है, ठीक है, और X है वो क्या है, acidic है। तो acidic करेक्टर हमारा क्या जा रहा है, जब हम लेफ्ट की तरफ, सॉरी राइट की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, तो राइट की तरफ जा रहे हैं acidic करेक्टर ज्यादा हो रहा है, और जैसे जैसे हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो हमारा atomic नंबर बढ़ता है, atomic नंबर बढ़ता है और acidic करेक्टर भी क्या होता है हमारा, इंक्रीज होता है। तो atomic नंबर बढ़ेगा तो जो X है उसकी वैल्यू क्या होगी हमारी, इसका atomic नंबर सबसे ज्यादा होगा, फिर हमारा amphoteric जो दोनों बिहेवियर शो कर रहा है वो, और basic का जो हमारा मेटल ऑक्साइड बनाती है उसकी क्या होगी, हमारा सबसे कम atomic नंबर होगा। तो ये हमारा ट्रेंड ये शो करेगा। क्लियर। तो हमारा यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा दैट विल बी, जिसमें X सबसे ज्यादा atomic नंबर शो कर रहा हो तो that will be this order. Clear, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।